Hey guys welcome to psych Awareness. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो कंटिन्यू आपको पता है कि यंग प्रोफेशनल्स की लगातार वैकेंसीज आ रही हैं। तो अभी दोबारा से आई गई है youth affairs and sports ministry की तरफ से, यानी कि युवा खेल मंत्रालय। इससे पहले परसों वीडियो डाली थी मैंने किसकी, ईपीएफओ young professional की, उसकी वीडियो में अप्लाई कर लेना। आपको psych Awareness पर इसी चैनल पर आपको रिसेंट में ईपीएफओ की वीडियो मिल जाएगी। वो बेहतरीन पोस्ट है यानी ग्रेजुएशन के लिए, फ्रेशर्स उसमें भी एलिजिबल है। और अभी बात करें इस पोस्ट की, तो यहाँ पर 50 से ऊपर पोस्ट है, कोई फीस नहीं लगेगी फॉर्म भरने की, ऑनलाइन फॉर्म भरना है। रिटन Exam आपका इसमें नहीं होता, डायरेक्ट आपको वॉक इन इंटरव्यू करना पड़ेगा इसमें, ठीक है। तो बात करते हैं इसकी पोजीशन की, तो मिनिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स का डिपार्टमेंट आपका SAI, sports authority of India. अगर इसमें बात करें वैकेंसी के, तो ये ऑफिशियल पीडीएफ है रिक्रूटमेंट सेल का, जो फाइव फिफ्थ नवंबर को निकला है, पाँच नवंबर को आ गया है। यहाँ पर देख लो अभी, sports authority of India invites application for the post of young professional. ये पीडीएफ हिंदी में भी है, ये पीडीएफ इंग्लिश में भी है, ठीक है। तो अगर आपको अ, हिंदी इंग्लिश अगर दोनों से आपने स्टडी करी है तो आप तब भी आराम से अप्लाई इसमें कर सकते हो। ऐसा कुछ नहीं कि आपको इंग्लिश आना मैंडेटरी है इसमें। अभी बात करते हैं पोजीशन की कि कौन कौन सी पोजीशन निकली है। ये जो पोजीशन है आपकी, ये 23 नेशनल सेंटर ऑफ एक्सेलेंस के लिए निकली हुई है। यहाँ पर आपकी पोस्टिंग होगी। और जो आपकी जॉब है ना, ये जॉब का जो स्टार्टिंग कॉन्ट्रैक्ट है वो चार साल का रहेगा, फिर ये दोबारा चार या दो साल के लिए बढ़ जाएगा। अभी लास्ट तक बने रहना, सबकी बात मैं करूंगा कैसे कैसे कब कॉन्ट्रैक्ट बढ़ेगा, कब कब सैलरी बढ़ेगी। आ, युवा पेशेवर मतलब young professional, और यहाँ पर टोटल पोस्ट है पचास, तो काफी ज्यादा पोजीशन है इस बार young professional में, वाईपी में। अभी यहाँ पर देखो आ, क्या क्या लिखा हुआ है। हम्म, देखो तैनाती जो, जो पोस्टिंग होगी वो ऑल इंडिया के अकॉर्डिंग होगी। ऑल इंडिया में जहां पर भी स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के डिपार्टमेंट है, ठीक है। और कौन सा डिपार्टमेंट, ये नेशनल सेंटर ऑफ एक्सेलेंस, यहाँ 23 है ऑल इंडिया में, यहाँ पर आपकी पोस्टिंग होगी, ठीक है। और इसके अलावा आपके जो अदर इसके डिपार्टमेंट्स है वहां पर भी आपकी पोस्टिंग हो जाएगी। अभी देखो इसमें और क्या क्या चीज दे रही है हम उसकी बात करेंगे। आपको इसमें सारा डॉक्यूमेंटेशन करना पड़ेगा। इसका जो ऑनलाइन फॉर्म है ना वो अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, आज छह नवंबर, आज सात नवंबर है। इसका जो ऑनलाइन फॉर्म है वो आठ नवंबर सुबह दस बजे स्टार्ट होगा और अंतिम डेट, लास्ट डेट फॉर्म भरने की थर्टी नवंबर, तीस नवंबर तक आप इसका फॉर्म भर पाओगे, ठीक है। तो फॉर्म कब स्टार्ट होगा? आठ नवंबर को। क्लोज कब होगा? तीस नवंबर को शाम पांच बजे फॉर्म क्लोज हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। अब देखो, SAI intend to fill anticipate vacancy arising the future period of one year from the extent panel waiting candidate. अगर आपका फॉर्म वगैरह वेटिंग में आता है तो एक साल के अंदर भी आपको कॉल आ जाएगा वेटिंग वगैरह के लिए। अभी बात करते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन, आपको काम क्या करना है इसमें। तो young professional का ही आप हिंदी में पूरा पढ़ भी सकते हो। आपको प्रोवाइड करना है एडमिनिस्ट्रेशन सपोर्ट, जो भी साई का खेलो इंडिया इनिशिएटिव स्कीम है उसके ऊपर आपको ministry of youth and affairs, ministry, sports ministry के साथ आपको कोलेब्रेशन करने हैं। नोटिंग, ड्राफ्टिंग, एनालिसिस और मॉनिटरिंग पे काम करना है आपको साई के साथ। इंटरेस्ट एंड रिक्वेस्ट प्रपोजल बनाना है इनके लिए। वन स्टॉप सर्विस पॉइंट पे काम करना है आपको, और, और भी जो अदर टास्क रिपोर्टिंग ऑफिसर आपको देंगे वो भी आपको काम इसमें करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपकी पूरी काम रहेगा। फिर चलते हैं आगे। अभी अब यहाँ पे देखो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो मैंडेटरी है और जो आपके पास होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर देखो पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री करी हो आपने किसी भी डिसिप्लिन में, आप एलिजिबल हो, बस बात खत्म, ठीक है। क्योंकि मास्टर्स करा है किसी भी स्ट्रीम में, किसी भी कॉलेज यूनिवर्सिटी से, तो आप एलिजिबल हो। कोई भी परसेंटेज की नीड नहीं है कि मिनिमम परसेंटेज इतनी चाहिए, नहीं, एनी, एनी मास्टर्स अप्लाई कर सकते हैं इसमें, ठीक है। ओके, बी बीटेक करा है तो भी एलिजिबल रहोगे। दो साल का पीजी डिप्लोमा करा है मैनेजमेंट में तो भी एलिजिबल रहोगे। एमबीबीएस वाले भी एलिजिबल है, एलएलबी वाले भी, सीएबी, आईसीडब्ल्यूएबी, या फिर आप कोई प्रोफेशनल डिग्री कर रहे हो आफ्टर स्टडी विद फोर ईयर तो एलिजिबल हो। और हाँ, आपके पास मिनिमम वन ईयर का एक्सपीरियंस होना मैंडेटरी है। मतलब अगर आपने मास्टर्स की डिग्री करी है किसी भी स्ट्रीम में, किसी भी कॉलेज यूनिवर्सिटी से, तो आप एलिजिबल हैं। साथ में मिनिमम एक साल का एक्सपीरियंस किस, किस चीज में होना चाहिए, इसमें जो ड्राफ्टिंग वाला है, ये आपने एडमिनिस्ट्रेशन पे काम करा हो, आपने स्टेक होल्डिंग पे काम करा हो, इकोसिस्टम पर काम करा हो, एकेडमिक स्पोर्ट्स में काम करा हो, किसी एजेंसी के लिए एजेंसी के फंक्शनिंग में काम करा हो, किसी स्कीम में काम करा हो, ड्राफ्टिंग रिसर्च में, मॉनिटरिंग में काम करा हो आपने, ठीक है, हेल्थ प्लानिंग में काम करा हो आपने, और प्लान मैनेजमेंट, एनजीओ के मैनेजमेंट में, प्लानिंग में, एग्जीक्यूशन में, रिपोर्टिंग ऑपरेशन में, इनमें से किसी में भी काम आपने करा होना चाहिए एक साल, तो फिर आप इसमें मास्टर के साथ अप्लाई कर पाओगे, ठीक। अभी चलते हैं आगे। अब यहाँ पर देखो, एक्सपीरियंस जो आपका काउंट होगा वो ओनली वही एक्सपीरियंस काउंट होगा जो आपने मास्टर्स की डिग्री के बाद किया है। मास्टर की डिग्री से पहले वाला एक्सपीरियंस काउंट नहीं होगा, और जो पीएचडी और रिसर्च और फेलोशिप है उसको एक्सपीरियंस में काउंट नहीं किया जाएगा, ठीक है। सबसे लिखा है जो फाइनल मेरिट लिस्ट होगी वो आपके स्कोर के, इंटरव्यू के स्कोर वगैरह के बेसिस पर आपको दी जाएगी। और देखो यहाँ पर degree and marksheet, the certificate upload, आपको अपना सर्टिफिकेट मार्कशीट वगैरह अपलोड करनी पड़ेगी ऑनलाइन फॉर्म भरते समय, ठीक है। अब बात करें वर्क एक्सपीरियंस की, तो document claiming work experience must clearly mention the following. देखो जो आप डॉक्यूमेंट अपलोड करोगे एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट का, उसमें आपका नेम और जो डिपार्टमेंट का नेम है, सिग्नेचर्स, आप, आपने कब से कब तक काम किया है, किस पोस्ट पे काम किया है, वो क्लियर मेंशन होना चाहिए, ठीक है। तो क्योंकि बड़ी पोजीशन है, सब कुछ दिया है नोटिफिकेशन में। और अदर डॉक्यूमेंट आपका टेंथ डॉक्यूमेंट लगेगा इसमें, आपके एक पासपोर्ट साइज फोटो लगेगी, ठीक है। अब कौन-कौन फॉर्म भर सकता है, सभी जो इंडियन सिटीजन है वो सभी फॉर्म भर सकते हैं, जो भी masters plus one year experience किए हुए हैं सब लोग फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। अभी चलो ये सारे डॉक्यूमेंट आपको लगाने पड़ेंगे, जो भी डॉक्यूमेंट की लिस्ट दी हुई है। आपको अपने लास्ट पे सर्टिफिकेट भी लगाना पड़ेगा, सब कुछ बोला है यहाँ से, ठीक है। जो भी आपके पास है वो लगाना है यहाँ पर, जो मैंडेटरी है।
अभी चलो और चीज़ क्या है देखो यहाँ पर, टर्म्स एंड कंडीशन देख लो यहाँ पर। ये अभी हमारे अब देखते हैं, चलते हैं और आ, देखो जो young professional है उसकी मैक्सिमम एज बत्तीस साल है। अभी यहाँ पर थोड़ा रिजर्वेशन भी दिखेगा आपको, और जो सैलरी है वो fifty to seventy thousand per month दी जाएगी। अच्छा, दो स्टार मार्क्स है यहाँ पर, क्यों है? देखो रिसेंट में जो इनिशियल रेम्यूनरेशन है वो प्रेजेंट इस भर्ती में आपको फिफ्टी थाउजेंड मिलेगा। अगर आपके पास ज्यादा एक्सपीरियंस होगा तो आप सेवेंटी थाउजेंड तक जा सकते हो। अगर आप वन ईयर एक्सपीरियंस लेके जाओगे तो आपको पचास पचास हजार सैलरी मिलेगी, ठीक है। जो एज में जो रिलैक्सेशन मिलेगा वो S C S T O B C उम्मीदवारों पर लागू होगा। अब वो कैसे मिलेगा यहाँ पर देख लो। अभी age relaxation will be applicable for the candidate belong to OBC S C S T as per department of PT norms. अब क्या नॉर्म्स है इनके देखो यहाँ पर, इनके नॉर्म्स देखो यहाँ पर क्या है, एज का relaxation the person who rendered service in sports. देखो यहाँ पर जो भी नॉर्म्स पढ़ लेना, यहाँ पर आप करना S T S C department norms, देखो यहाँ पर लिख लेंगे हम एज रिलैक्सेशन, मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार करके, अगर ये मिल जाएगा तो हमें तो काफ़ी ईजी आप लोगों के लिए हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि डी डी पी ओ टी के नॉर्म्स क्या है आप लोग उसको पढ़ लेना। अगर आपकी एज थर्टी टू से ऊपर है तो ये आगे एज रिलैक्सेशन का चार्ट, तो यहाँ पर देखो यहाँ पढ़ सकते हो आप पूरा एक बार देखो। मैं ऐसा करूंगा नोटिफिकेशन मुझे मिलेगा तो मैं दिखा दूंगा आपको, ठीक है। या फिर यहाँ पर देखो ये आ गया आपका डीपीटी, ये देखो यहाँ पर लिखा हुआ है आपका एज रिलैक्सेशन आपको कैसे कैसे मिलेगा, ठीक है। तो स्केड्यूल कास्ट हो तो फाइव ईयर ग्रेजुएशन मिलेगा आपको, ओबीसी को तीन साल का मिलेगा, वो डायरेक्ट जो मिल रहा है वही मिलेगा, ठीक है। पर्सनल डिसेबिलिटी पंद्रह साल का एक्सपीरियंस मिलेगा, तो ठीक है। जो S C S T OBC हैं उनको ओबीसी तीन साल प्लस एस सी एस टी पाँच साल प्लस अप्लाई कर पाएंगे। अगर आप साई में पहले से काम कर रहे हो तो अगर आपने साई में दो तीन साल काम करा तो आपको एक वर्ष की छूट मिल जाएगी एज में, तीन से पाँच साल काम करा साई में तो दो साल की रिलैक्सेशन मिल जाएगा। तो ये पूरा फॉर्मेट है अलग से भी। और देखो बाकी candidate should note date of birth जो रहेगी आपकी वो टेंथ और ट्वेल्थ के एग्जामिनेशन के अकॉर्डिंग ही एक्सेप्ट की जाएगी, ठीक है। आधार कार्ड वगैरह से एक्सेप्ट नहीं होगी, कोई टीएडी नहीं मिलेगा आपको यहाँ पर। और हाँ, आपकी सैलरी में ना सात परसेंट का हाइक होगा हर साल, ठीक है। एनुअल इंक्रीमेंट सेवन परसेंट का रहेगा है सैलरी में। और आपको जो लीव मिलेगी वो टू पॉइंट फाइव डे की लीव मिलेगी, कंप्लीट मंथ में आपको लीव रहेगी, मंडे टू फ्राइडे काम रहता है आपको बेसिकली इसमें। और हाँ, जब आप अपने जब आपका सिलेक्शन होगा, जब आप अपने घर से ज्वाइनिंग के लिए जाओगे तो आपको इकोनॉमिक क्लास में या फिर ठीक है, चाहे वो ट्रेन हो चाहे फिर वो एयर हो, उन दोनों में आपको टू टायर का टिकट मिलेगा। साथ में स्टार्टिंग में आपको पर डे के लिए दो हज़ार दो सौ पचास रुपये होटल के लिए मिलेंगे, three hundred thirty eight per day taxi और नाइन हंड्रेड रुपये मिलेगा आपको खाने खाने के लिए, ठीक है, फूड अलाउंस के लिए। और बाकी हो गया, बाकी हमारे काम की चीज़ इसमें है नहीं, सब कुछ मैंने आपको बता दिया है।
आपका जो संविदा मतलब कॉन्ट्रेक्चुअल पोस्ट है, स्टार्टिंग जॉब आपकी चार साल की रहेगी और ये बढ़ जाती है बाद में। साई में हमेशा आप दस ग्यारह साल तक साई में आप काम कर सकते हो। तो अब साई हमेशा पे आपको काफ़ी शानदार देता है। बाकी ये डिस्क्रिप्शन में मैं ये पूरा पीडीएफ दे दूंगा, आप इस पीडीएफ को भी रीड कर लेना। ये ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर लेटेस्ट अपडेट में आओगे, जॉब पर क्लिक करोगे तो ये विंडो खुल जाएगी। यहाँ पर, यहाँ पर देखो, यहाँ पर लिखा हुआ है sports authority of India invites application for the post of young professional contract basis पाँच नवंबर। यहाँ से आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो। बाकी नोटिफिकेशन लिंक डिस्क्रिप्शन दे रहा हूँ। ऑनलाइन फॉर्म अभी नहीं आया है, आठ तारीख को ऑनलाइन फॉर्म आएगा, उसका लिंक दे दूंगा जिस वेबसाइट में वो आएगा। कोई क्वेरी हो तो कमेंट में पूछ लेना। बाकी जल्द मिलते हैं हम लोग एक और अच्छी अपडेट में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।